कर दोस्तों आप सभी का हाल दिक स्वागत है हमारी यूटूब चैनल आवदेख्वाल मिक्स में दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत अच्छी आवसधी से परिचित कराने वाला हूं उसके बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी बताने वाला तो आपको सबसे पहले में आप लोगों को उस पौधे को दिखा देरा हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यह आवसधी जो है कहीं भी आपको मिल जाएगी यह आवसधी जो आप देख पा रहे हो यह देख लीजी अच्छे से भाचान लीजी यह जंगलों मे और खेत खलियानों में मेर में कहीं भी मिल जाता है जैसे मैं आप लोगों को और दिखा रहा हूँ चलिए तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी लगा हुआ है बहुत सारा तो देख लीजे यह लगा है यहाँ पे और यह भी लगा हुआ है और इसी तरह से मैं आप लोगों का और बहुत सारा दिखा रहा हूँ क्योंकि बर्जात के मौसम में यहर जगा उग जाता है असानी से तो आप भी इसे ढूंड करके पहचान सकते हो यहां पर देखिए यह अच्छे से आपको पहचान में आ रहा होगा यहां पर इसका जो पत्ता होता है इस टाइप को होता है इसको तिन पन्नी पुला जाता है हमारे ग्रामीर दिहाद छेत्र में और इसके पत्तियों को खटे डाल कर साख सब्जी बना जाता है और हिंदी में इसे हिरन खूरी कहा जाता है दोस्तों क्योंकि इसका हिरन के खूर के पैर के समान रहता है इसका चिन्ह देख लीजिए हिरन का जब पैर जमीन पर पढ़ता है तो इसी टाइप का आकरिती बनाता है इसलिए साथ इसे हिरन खुरी खा जाता है तो आप भी इसे देख करके पहचान लीजिए इसके अंदर में कंद निकलता है इसको खोदने पर मैं अभी खोद के नहीं दिखाऊंगा आपको आप देखकर पहचान सकते हो जुरत पढ़ने पर इसको उप्योग कर सकते हो तो आप समझ गये होंगे कि इसके पत्ते का साख सबजी बना करके खाते हैं जिससे पेट रोग पूरी तरह से खतम हो जाता है, पेट की समस्या दूर हो जाती है और इसका एक बहुत अच्छी लाजवाब प्रियोग है जो आप इधर उधर भटकते रहते हो, ढूनते रहते हो मिर्गी अपसमार की दवा खोचते खोचते लोग परिसान रहते हैं हाली में हमारे आसपास के छेतर में मिर्गी के दवरे पढ़ने पर एक ब्यक्ती की मौत हो गई थी हमारे गाउं से कुछ 10-15 किलोमेटर की दूर पर है उनका गाउं अगर उन लोग को पता होता कि ये आउसधियां इस तरह से काम करती है तो सायद उसकी मौत नहीं हो पाती तो क्या कर सकते हैं हम लोग जानकारी डालते हैं सब को बताते हैं मगर किसी किसी को होना रहता है तो उसको जानकारी मालूम नहीं रहता है इसके वज़े से वे लोग मेरगी के सिकार हो करके अपना जान गवाँ बढ़ते हैं तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करो ताकि कोई भी मेरगी का जो दोरा पड़ता है उससे असानी से छुटकारा पा सके तो मैं अप लोगों को बता दूँ कि जैसे मेरगी का दोरा पड़ता है तो आप इसके पत्तों को कुचल करके माथे पे लेप कीजिए अच्छे से जब माथे पे लेप करोगे तो उसका जो भी होसी पन है वहाँ पूरी तरह से ठीक हो जाएगा वहाँ होस में आ जाएगा आप करके देखिए इस परियोग को अगर इससे भी ज्यादा और दमदार असर देखना चाहते हैं तो इसको उखाड लीजिए खोद करके अच्छे से इसमें कंद निकलता है इसका कंद हिरन खुरी का कंद निकलता है अंदर में सफेद रहता है कंद छोटा छोटा रहता है बड़ा भी रहता है छोटा मुटा आप उस हिरन खुरी के कंद को खोद करके निकाल लीजिए और इतना दमदार इतना चमतकारी अवसधी है ये कि मैं आपको क्या बताऊं इसका चमतकार देखना है तो आप इसका प्रियोग कीजिए आप यकिन नहीं करोगे इतना जबर्दस्त असर दिखाता है ये इसके अंदर में कंद होता है आप उखाड के देख सकते हो लेकिन मैं अभी नहीं उखाड के दिखा रहा हूँ ज़रुत पड़े तो आप उखाड लेना जैसे आप लोग अभी पूछोगे कि सर इसका जैसे हम कहीं भी बाहर रहते हैं तो इसका अचाना कुपयोग कैसे कर पा जो मिर्गी का पेसेंट है वो अपने पास रखे रहे जब भी दवरा पड़े उसके साथ ही या फिर कोई भी उसके आसपास हो तो उसको तुरंत पानी में भीगो और भीगोने के बाद उससे रस निकलता है एक दो बुन भीगोने के बाद तो उस रस को आपना आक में डालो तुरंत उसका विहोसी खत्म हो जाएगा तुरंत छट पटा के उड़ जाएगा और चलने फिरने लगेगा इतना दमदार है या उसदी अगर इसके कंद को मुह में जीब में रख लेते हो तो आपके सरीर में करेंट दाउड जाएगा इतना असरदार है तो आप अगर नार परिसान हो जाओगे तो आप ध्यान से उपयोग कीजिए इसके पत्तो को ललाट में लगाया जाता है माथे पे लगाया जाता है जिससे बिहोसी की हालत समाप तो होती है मेरगी का दवरा समाप तो होता है अपसमार में लाब मिलता है और इसके कंद के और इसके कंद से तो और तिब्र फायदा होता है, तो आप कभी भी इसका पाउडर करना चाहिए, तो कंद का पाउडर करके अपने साथ रख सकते हैं, और कभी भी मिर्गी के दवरे वाले ब्यक्ति को तुरंथ होस में ला सकते हैं, इतना असरदार है ये, और इसके पत्तों को कच्चा ऐसी बना करके खा सकते हो, इसमें कोई जहरीला पदार्थ नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपकी पेट के समस्तरोग ठीक हो जाते हैं, इसके सेवन करने से, तिन पन्नी और इसको हिरन खुरी बोला जाता है, ध्यान से एक बार और सुन लीजिए, तो मैंने आज आने वाले आवर वीडियो में मैं आप लोगों का और अच्छे अच्छे सधी से परिचित कराऊंगा, आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं किसी, आवर अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जैहिन, जैच्छाथिसगर